YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
रेवाड़ी के असदपुर गांव के रहने वाले रमेश के घर उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब विवाह की तैयारियों के बीच पुलिसकर्मियों के साथ बाल संरक्षण की टीम मौके पर पहुंच गई। बाल संरक्षण अधिकारी सरिता शर्मा ने रमेश की बेटियों को उम्र के दस्तावेज दिखाने को कहा। दस्तावेज के मुताबिक रमेश की एक बेटी की उम्र 18 साल जबकि दूसरी बेटी की उम्र 14 साल पाई गई, जिसके बाद सरिता शर्मा ने छोटी बेटी की शादी न करने का आदेश दिया और सरपंच से ये लिखित में लिया गया कि अगर 14 साल की लड़की की शादी हुई तो इसके जिम्मेदार सरपंच होंगे। हालांकि इस बारे में लड़की के पिता रमेश और मां कविता का कहना है कि सात बेटियों की शादी का बोझ उन्हें हमेशा सताता रहता है, इसलिए वो एक साथ दो बेटियों की शादी करना चाहते थे, लेकिन अब एक ही बेटी की शादी करेंगे। तो आपको बता दें कि बाल संरक्षण विभाग की टीम ने रेवाड़ी में उस वक्त एक घर में छापा मारा जब वो उस घर में रहने वाले अपनी दो बेटियों की शादी की तैयारी कर रहे थे। शादी थी, लेकिन तब अफरा तफरी मच गई जब बाल संरक्षण की टीम वहां पहुंची, पुलिस के साथ वहां पहुंची। आपको बता दें कि दोनों बेटियों की उम्र के दस्तावेज उनसे मांगे गए तो एक बेटी की उम्र 18 साल पाई गई और दूसरी बेटी की उम्र 14 साल। और उसके बाद बाल संरक्षण टीम ने सरपंच से ये लिखित में लिया कि 14 साल की बच्ची की शादी नहीं होने दी जाएगी और, और अगर ऐसा होता है तो सरपंच उसके लिए जिम्मेदार होंगे। तो ऐसे में जब अभिभावकों से बात की गई, परिवार वालों से, तो माता-पिता का कहना था कि सात बेटियां उनकी हैं जिनकी शादी के शादी समारोह के लिए, विवाह के लिए वो हमेशा चिंतित रहते हैं। ऐसे में वो चाहते थे दो बेटियों की शादी इकट्ठी हो जाए, लेकिन अब 14 साल की बेटी की शादी हम नहीं करेंगे, लेकिन एक ही बेटी की शादी आज की जाएगी।